नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। Gujarat, Himachal प्रदेश और MCD के चुनाव अब हो चुके हैं। exit polls लगातार दिखाए जा रहे हैं, तमाम सर्वे जो हैं तमाम चैनलों के द्वारा, तमाम मीडिया हाउसेस के द्वारा दिखाए जा रहे हैं। उससे जो exit polls के जो आंकड़े हैं उसमें कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए उत्साह है तो कहीं Aam Aadmi Party के लिए। Aam Aadmi Party जो है, जो MCD election को लेकर के खास तौर से उत्साहित है। MCD election में चूँकि जो भी exit polls हैं वो MCD election में Aam Aadmi Party की बड़ी जीत दर्शा रहे हैं। वहीं जो विधानसभा चुनाव है उसमें Gujarat में भारतीय जनता पार्टी को जीत की तरफ सभी exit polls दिखा रहे हैं और बड़ी जीत के तरफ दिखा रहे हैं। Himachal प्रदेश में जो स्थिति है वो कमोबेश दोनों भाजपा और कांग्रेस लगभग आसपास ही हैं, आंकड़े उनके अलग अलग हैं। तम, लगातार पाँच तारीख के शाम से सारे चैनल्स इस exit polls इन आंकड़ों पर चर्चा कर रहे हैं, आंकड़े दिखा रहे हैं तमाम तरीके की। MCD के जो आंकड़े हैं उन आंकड़ों से Aam Aadmi Party में ज़बरदस्त रूप से उत्साह है। खुद इसको लेकर के Delhi के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal, उप मुख्यमंत्री Manish sisodiya जैसे लोगों ने कई सारे अलग अलग बयान दिए। Arvind kejriwal ने जब उनसे सवाल किया गया इस संबंध में तो उन्होंने कहा कि Delhi की जो जनता है उन्होंने Aam Aadmi Party की सरकार पर एक बार फिर से भरोसा दिखाया है। ये जो जीत है वो Aam Aadmi Party, आम आदमी की जीत है और Aam Aadmi Party के लिए जीत है। Aam Aadmi Party की सरकार पर लोगों का भरोसा बढ़ा है, लोग नेताओं का भरोसा बढ़ा है। अभी जो Arvind kejriwal ने बयान दिया वो हम आपको इस वीडियो के अंत में सुनवा भी देंगे। तो साथ ही साथ Gujarat को लेकर के भी उन्होंने कहा कि Gujarat में चूँकि पहली बार अगर कोई पार्टी चुनाव लड़ रही है और पंद्रह बीस फीसदी वोट आ जाते हैं तो ये एक बड़ा डेब्यू होगा, एक बहुत अच्छा डेब्यू माना जाएगा। हालांकि अभी तक Arvind kejriwal Gujarat में लगातार सरकार बनाने का दावा कर रहे थे। इतना ही नहीं, तमाम टीवी चैनलों के कॉन्क्लेव और अलग अलग कार्यक्रमों में Arvind kejriwal कागज़ से पेन पर सीटें लिख करके देते हुए देखे गए थे। हालांकि अब वो 15 से 20 प्रतिशत वोट आने पर उसे अच्छा डेब्यू मानने की बात कर रहे हैं। ऐसा ही कुछ उप मुख्यमंत्री Manish sisodiya की तरफ से भी बयान आया। अब उप मुख्यमंत्री Manish sisodiya ने एक टीवी चैनल को दिए अपने साक्षात्कार में विस्तारपूर्वक बातें कही। MCD election के जो exit polls के परिणाम हैं उन पर उन्होंने खुशी जताई। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ये जो परिणाम है इससे ये तय हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी को लोगों ने सिरे से खारिज कर दिया है। Aam Aadmi Party की सरकार और Aam Aadmi Party के नेताओं पर लोगों ने भरोसा जताया है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो भारतीय जनता पार्टी जिस झूठ को फैलाना चाहती थी, जो Aam Aadmi Party के नेताओं पर आरोप लगा रही थी, वो सारे आरोप को जनता ने नकार दिया है। Aam Aadmi Party के नेता सत्येंद्र जैन पर भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया। इसका उन्होंने जिक्र किया कि जेल से सत्येंद्र जैन की वीडियोज़ लीक कराई गई, पहले उन्हें झूठे मामले में बंद किया गया, फिर अब उनसे जेल में से उनकी वीडियोज़ लीक कराई गई। इन सारे मामलों को जनता ने सिरे से खारिज किया। इतना ही नहीं, Manish sisodiya के ऊपर जो आरोप है उसको भी वो खारिज मान रहे हैं कि Manish sisodiya को शराब घोटाले के चलते उन आरोप उनके ऊपर लगा शराब नीति बनाने ते समय शराब में घोटाला करने का। इसके अलावा तमाम ईडी और सीबीआई की जांचें हुई, कई जगह उनके उनके घर से लेकर के दफ्तर तक और बैंक लॉकर तक की तलाशी हुई। इन सारी चीज़ों के बाद अब Manish sisodiya का ये कहना है कि लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के जो भी आरोप Aam Aadmi Party के नेताओं पर लगे उन सबको सिरे से खारिज कर दिया। ये सारे आरोप झूठे साबित हो गए। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो महाभ्रष्ट पार्टी है, महाझूठी पार्टी है, इसको लोगों ने मान लिया है और इसी के चलते Aam Aadmi Party को लोगों ने इतना व्यापक समर्थन दिया और लोगों को ये लोगों ने ये माना कि Aam Aadmi Party की जो सरकार है वो काम करने वाली सरकार है। ऐसे जो Arvind kejriwal और Manish sisodiya के बयान लगभग एक जैसे आए। Arvind kejriwal ने बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती पर बोलते हुए कहा कि हमें उन हम सबको उनसे सीखना चाहिए। उन्होंने सभी धर्मों के लिए काम किया, उन्होंने शिक्षा को शिक्षा को अपने कामों में प्रमुखता दी और उसी प्रमुखता से उन्हीं से सबक लेकर के Aam Aadmi Party भी शिक्षा के क्षेत्र में व्यापक रूप से काम कर रही है। Delhi में जो काम देखने को मिला या तमाम राज्यों में जो जहां भी Arvind kejriwal और Aam Aadmi Party जाती है वहां पर शिक्षा के ऊपर खूब फोकस इनका रहता है। चुनाव में शिक्षा को लेकर के कई तरीके के वादे किए जाते हैं। तो ऐसे में Arvind kejriwal ने यह स्पष्ट किया कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के जो उनके सपने थे और जो उनका उनकी प्राथमिकताएं थी उसी हिसाब से Aam Aadmi Party भी चल रही है। उन्हीं से प्रेरणा लेकर के शिक्षा के क्षेत्र में इतना व्यापक तौर पे काम आदमी Aam Aadmi Party की सरकार कर रही है। आप सुनते चलिए Arvind kejriwal का ये बयान।
सर, कल exit poll के नतीजा है, भारी बहुमत MCD में Aam Aadmi Party को मिलती हुई नजर आ रही है, क्या कहेंगे?
तो मैं Delhi के लोगों को बधाई देता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ, कल मैं देख रहा था नतीजे, Aam Aadmi Party के काफ़ी अच्छे नतीजे आए और जनता ने फिर से भरोसा जताया है, Aam Aadmi Party पे भरोसा किया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ऐसे ही नतीजे आएंगे और कल इंतज़ार करते हैं। तो Delhi के
सर, Gujarat को लेकर आपका क्या कहना है?
पॉजिटिव हैं, नई पार्टी है, नई पार्टी ने एंट्री की है और कह रहे थे कि BJP जो है गढ़ है इन लोगों का, तो इतनी कोई पंद्रह परसेंट बीस परसेंट वोट शेयर पहली बार अगर कोई पार्टी जाए तो बड़ी बात है।
सर, ये भी सवाल है कि अगर किसी की सरकार नहीं बनती है तो क्या कांग्रेस के साथ Aam Aadmi Party?
इंतज़ार कीजिए परसों तक। <laughs> आज बाबा साहब अंबेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पे आ, मैं सभी लोगों से ये अपील करना चाहता हूँ कि हमें बाबा साहब अंबेडकर के जीवन से प्रेरणा लेनी है। उनका जीवन पूरा संघर्ष भरा हुआ है और पूरा जीवन उन्होंने गरीबों के लिए, दलितों के लिए, पिछड़े लोगों के लिए बहुत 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 संघर्ष किया। उनका सपना था कि इस देश के अंदर जो आखिरी आदमी है उस तक सभी सुविधाएं पहुंचनी चाहिए। सबसे ज़्यादा जोर उन्होंने शिक्षा पे दिया। उन्हीं की प्रेरणा से आज हमारी सरकार में हम सबसे ज़्यादा शिक्षा पे जोर दे रहे हैं, क्योंकि हमारा भी मानना है, जैसे बाबा साहब अंबेडकर का मानना था कि अगर हर व्यक्ति को अच्छी शिक्षा मिलेगी तो गरीबी भी दूर होगी और समाज में बराबरी भी होगी और सब लोगों को इज्जत के साथ जीने का अधिकार मिलेगा। शिक्षा बहुत ज़रूरी है, तो उसी रास्ते पे हम लोग चल रहे हैं। मैं इस अवसर पे उन्हें कोटि-कोटि प्रणाम करता हूँ।